जय भारत साथियों। साथियों, आज एक और खास विषय पे वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं राजनेता कहां-कहां से पैसा कमाते हैं, राजनेताओं के कमाई के साधन क्या होते हैं, राजनेता कैसे अपने पैसे के अपने खर्चे को मैनेज करते हैं, पैसे को कैसे मैनेज करते हैं, पैसे के कौन से नियम उनको पता होते हैं, किस तरह से वो अपनी कमाई करते हैं, किस तरह से वो अपना पैसा खर्च करते हैं। सबसे पहली चीज तो राजनेता multiple source of income generate करते हैं। राजनेता, ज्यादातर राजनेता किसी एक सोर्स ऑफ इनकम पर निर्भर नहीं रहते। उन्हें ये बात क्योंकि सीख, सीखी होती है, सिखाई होती है। कुछ हम जैसे लोग सिखाते हैं, गाइड करने वाले लोग होते हैं, कुछ लोग जो उनके गॉडफादर होते हैं राजनीति में उनसे सीखते हैं। कुछ बातें नॉर्मली डायरेक्ट सीख ली जाती हैं, पूछ ली जाती हैं, कुछ बातें देखकर सीखी जाती हैं। जब आप किसी मेंटर के साथ रहते हैं, किसी राजनीति में अपने बड़े पदाधिकारी या गॉडफादर के साथ रहते हैं, तो आप देखते हैं उसके पास सोर्स ऑफ इनकम क्या है, तो समझ में आता है अच्छा वो यहां से भी कमाता है, यहां से भी कमाता है, यहां से भी कमाता है। तो आहिस्ता आहिस्ता उन्हें समझ में आ जाता है कि मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम होने चाहिए और होने ही चाहिए। किसी भी व्यक्ति को, जो भी राजनीति, और राजनीति छोड़िए, अगर आपको बड़ा बनना है जीवन में, एक सोर्स ऑफ इनकम पर निर्भर मत रहिए। यदि एक सोर्स ऑफ इनकम पर निर्भर रहेंगे और यदि गलती से वो सोर्स ऑफ इनकम समाप्त हो गया तो आपका तो सब कुछ समाप्त हो जाएगा साहब। राजनेता ये बात बहुत अच्छी तरह जानते हैं, उन्हें पता है कि मैं फुल टाइम अगर राजनीति कर रहा हूं, मेरा घर कैसे चलेगा, मेरी राजनीति कैसे चलेगी, कदम कदम पर पैसा लगेगा और लगना है। जैसे आप घर से बाहर निकलेंगे तुरंत पैसा खर्च होना शुरू हो जाएगा। तो मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम सबसे पहली चीज है। अब मल्टीपल में कैसे, दो तीन तरह के सोर्स ऑफ इनकम है राजनेताओं के पास, दो तीन कैटेगरी के, उसमें भी फिर सब कैटेगरी है। सबसे पहली तो पैसिव सोर्स ऑफ इनकम है, जिसमें उनका इन्वॉल्वमेंट नहीं है और उन्हें पैसा आ रहा है। कुछ राजनेताओं को, और बल्कि मैं कहूंगा 50% लगभग राजनेता ऐसे हैं जिनके पास कोई ना कोई सोर्स ऑफ इनकम पैसिव वाला है, उनकी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। अब उनकी नहीं है तो किसकी है? या तो उनकी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है, उन्होंने पैसा लगा दिया, फैमिली वाले उसको टेक केयर कर रहे हैं, उन्हें फिक्स इनकम आ रही है या उनको प्रॉफिट आ रहा है, ये पहला है। दूसरा, ब्याज के रूप में उन्होंने पैसा था, उन्होंने उसको कहीं इन्वेस्ट कर दिया, एक जगह या बहुत सारी जगह, जैसे मैंने कहा सब कैटेगरी है, इन्वेस्टमेंट की भी कैटेगरी है, सब कैटेगरी है, लेकिन उनके पास पैसिव सोर्स ऑफ इनकम आ गया, उन्हें मालूम है मेरा 5 करोड़ रुपए लगा हुआ है, मुझे 5 करोड़ रुपए से हर महीना 2 लाख 3 लाख रुपए आ जाता है, मेरी टेंशन खत्म हो जाती है। कम इंटरेस्ट पर उन्होंने पैसा फिक्स कर दिया, जिसको दिया वो ज्यादा कमा रहा है, उन्हें मालूम है ज्यादा कमा रहा है, उनको मालूम है मैं ये 5 करोड़ रुपए कहीं और लगाऊंगा तो शायद मैं 10 लाख रुपए महीना भी कमा सकता हूँ, नहीं भाई मेरा 4 लाख रुपए का खर्चा है, मुझे 4 लाख रुपए महीना फिक्स चाहिए। अब क्या हो गया, वो राजनीति में चुनाव लड़े ना लड़े, वो आगे फ्रंटल पर आए या बैकएंड पर काम करे, टिकट चाहिए, कहीं भी कुछ भी करना है, तो 5 करोड़ तो उसका सेफ है, उसको मालूम है कभी भी मिल जाएगा मुझे। प्लस उसके पास पैसे सोर्स ऑफ इनकम आ रहा है, हर महीने के खर्चे के लिए, घर के खर्चे के लिए, रूटीन के खर्चे के लिए उसने इन्वेस्टमेंट की हुई है। कुछ पैसिव सोर्स ऑफ इनकम में रेंटल इनकम है, बहुत सारे राजनेता ऐसे हैं जो खुद कुछ नहीं करते, पीढ़ियों से उनके बाप दादाओं ने संपत्ति बनाई, उस संपत्ति को कुछ को लिक्विफाई करा उन्होंने, गांव की संपत्ति थी, ग्रामीण में थी, यूजलेस थी, उसको लिक्विफाई करा, उसको शहर में गए, मॉल्स में गए, शॉपिंग मॉल में गए, कमर्शियल मॉल में गए, कई और जगह गए, वहाँ इन्वेस्टमेंट किया और वहाँ से रेंटल इनकम जनरेट कर दी, फिक्स रेंटल इनकम। और देखिए ना, जब आप सबसे बढ़िया तरीका पता है क्या होता है राजनेताओं के सोर्स ऑफ़ इनकम को देखने का, आप जब वो चुनाव लड़ रहे होते हैं उनका एफिडेविट देखिए। मैं कहाँ से सीखता हूँ यार, मेरे पास कोई और सोर्स ऑफ़ इनकम तो है नहीं या सोर्स ऑफ़ इंफॉर्मेशन तो है नहीं कि जहाँ से मैं पैसा दूँगा और जानकारी ले लूँगा लोगों से कि भाई मैंने इतने करोड़ दिए और मुझे जानकारी दे दो। मेरे पास ऐसा कोई इनकम का वो नहीं है कि मैं पैसा बांट करके जानकारी लूँगा। ऐसा कोई इन्फॉर्मर नहीं है कि जो अंदर की जानकारी मुझे देगा। मैं इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर जाता हूँ, एफिडेविट देखता हूँ, पता चल जाता है कितने शेयर लिए, कौन सी कंपनी के शेयर लिए, कितनी प्रॉपर्टीज हैं। अब किसी नेता का दिख रहा है कि पाँच कमर्शियल प्रॉपर्टीज हैं क्योंकि उसमें लिखा होता है, दस एग्रीकल्चर लैंड है उसके पास, तो पता चल गया कमर्शियल प्रॉपर्टी तो रेंट पर गई होगी, रेंटल इनकम आ रही होगी उसके पास, और उससे उसकी एसेट की वैल्यू भी बढ़ रही है। उसके पास एग्रीकल्चर लैंड है, खेती खुद तो नहीं कर रहा होगा, खेती करवा रहा होगा ठेके पर या जैसे भी कॉन्ट्रैक्ट पर दिया होगा, वहाँ से फिक्स इनकम आ रही होगी। ऐसे multiple passive source of income राजनेताओं के पास होते हैं क्योंकि उनको पता है वो इन्वॉल्व नहीं हो सकते। उसको भी मैनेज करने के लिए, अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करने के लिए राजनेता मैनेजर्स रखते हैं मनी मैनेजमेंट के लिए, क्योंकि उनको मनी मैनेजमेंट पता है। उनको मालूम है मेरा फिक्स खर्चा महीने का मान लीजिए दस लाख रुपए है, तो एक सोर्स से आ गया मेरा, जैसे इन्वेस्टमेंट से आ गया मेरा दो लाख रुपए महीना, यहाँ से मेरा आ गया शेयर मार्केट से या प्राइवेट इन्वेस्टमेंट से पाँच लाख रुपए महीना, यहाँ से मेरा रेंटल इनकम से आ गया दो लाख रुपए महीना, एग्रीकल्चर से आ गया तीन लाख रुपए महीना, टोटल मेरा दस लाख हो गया, बारह लाख हो गया, पंद्रह लाख हो गया, जितना एक्स्ट्रा हो गया वो वापस इकट्ठा करके री इन्वेस्ट कर दिया गया। तो इससे क्या होता है, multiple source of income generate हो रहा है, समय के साथ उनकी वैल्यू बढ़ रही है। अभी एक राजनेता का मैं देख रहा था, पाँच साल पहले उसने सांसद का चुनाव लड़ा था, उसने उसने अपनी एसेट पैंतीस करोड़ दिखाई दी, अभी देखा तो पचहत्तर करोड़ हो गई पाँच साल में। तो लोगों को लग रहा है एकदम से इतना एप्रिसिएशन कैसे हो गया, तो प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ गई। दूसरा, उसने जो पैसा था उसको इन्वेस्ट किया, री इन्वेस्ट किया, बार बार हर साल री इन्वेस्ट कर रहा है, कुछ पैसा एक्स्ट्रा आ रहा है, तो ऑब्वियसली बात है उसकी एसेट उसकी वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। तो राजनेता सबसे पहला काम पैसिव सोर्स ऑफ इनकम में इन्वॉल्व है। दूसरी कैटेगरी है एक्टिव सोर्स ऑफ इनकम है। एक्टिव में क्या है, खुद इन्वॉल्व होते हैं, पार्शली व्यापार करते हैं, कई कंपनियों के डायरेक्टर हैं, कई कंपनियों में ओनरशिप उनकी है, कई कंपनियों में शेयर्स हैं उनके, जिसमें एक्टिवली इन्वॉल्वमेंट है, एक्टिव पार्टनर है उसमें, और वो ओनर भी है कंपनी के और डायरेक्टर है कंपनी के, साइनिंग अथॉरिटी उनके पास है। उसमें क्या रूटीन मेंटेन किया, क्योंकि राजनीति भी करनी है, राजनीति ट्वेंटी फोर इंटू सेवन है। जब राजनीति नहीं कर रहे होते, जब राजनीति का ऑफ सीजन है या कम आ, काम है, तब वो कर रहे होते हैं। अच्छा, राजनीति में ऑफ सीजन कब होता है? एक तरफ तो मैं कहता हूँ ट्वेंटी फोर इंटू सेवन राजनीति, एक तरफ ऑफ सीजन है। हाँ, ऑफ सीजन है राजनीति कब? जब कहीं चुनाव नहीं चल रहे। जैसे अभी 2024 की बात करें, 2024 में पूरा साल हैपनिंग रहने वाला है, क्योंकि अलग-अलग राज्यों में 8-10 राज्यों के विधानसभा चुनाव है, लोकसभा का चुनाव है। अच्छा, 2025 में क्या होने वाला है? दो ही राज्यों में, एक शुरुआत में एक एंड में, बाकी किसी राज्य में विधानसभा के चुनाव नहीं है, पार्षद के छोटे मोटे चुनाव होंगे, हर नेता उसमें इन्वॉल्व होता नहीं। तो क्या हो गया, ये छह महीने आठ महीने उसको या पाँच महीने ऑफ सीजन मिल गया, कम काम वाला।
तो सांसद भी है, विधायक भी है, तो उसको पता है कि मैं मेंटेन कर लूँगा, उसमें मैं अपना बिजनेस को मैनेज कर लूँगा। कई लोगों के परिवार के लोग हैं, बेटा है, बेटी है, वाइफ है, उनको डायरेक्टर बना रखा है, वो ओनर है, उनके पास शेयर होल्डिंग है और वहाँ से वो घर का खर्चा अपना चला रहे हैं। राजनीति के खर्चे के लिए भी बिजनेस पर डिपेंड है, अपने सोर्स ऑफ इनकम पर डिपेंड। ज्यादातर राजनेता वर्तमान में, ज्यादातर सांसद, विधायक, मंत्री, वो जो उनको सैलरी मिलती है उसका यूज भी नहीं करते। आप हैरान होंगे जान करके, वो अपनी सैलरी का यूज नहीं करते क्योंकि उनके पास अपने एक्टिव सोर्स ऑफ इनकम से पैसा आ जाता है, पैसिव सोर्स ऑफ इनकम से आ जाता है। कई राजनेताओं के पास एक्टिव के भी मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है, जो मैंने बताया सब कैटेगरी है, और पैसिव के भी मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है, यानी पाँच कैटेगरी पैसिव की, पाँच एक्टिव की, दस सोर्स से पैसा आ रहा है। इसके अलावा तीसरा लाइजनिंग है, जो मैंने बताया तीन कैटेगरी है, लाइजनिंग है। लाइजनिंग मतलब आप समझते हैं, लाइजनिंग इंग्लिश का वर्ड है, हिंदी में अगर बोले तो आ, क्या बोले, कमीशन एजेंट या दलाली, दलाली बोल सकते हैं। लाइजनिंग कराना, मुझे नहीं पता, कमेंट में लिखिएगा क्या लाइजनिंग का सही शब्द होना चाहिए, बट समझ रहे हैं आप, मीडिएशन करना, दो लोगों से मिलवाना, कॉन्ट्रैक्ट दिलवा देना, काम दिलवा देना, ये कर लेना, वो कर लेना, आपके ऊपर रेड ना पड़े उसके बदले में कुछ मिल जाए, बड़े स्केल पर। छोटे मोटे राजनेता, पार्षद या विधायक वो सब ये नहीं कर पाते, लेकिन हाँ मंत्री है तो कर लेगा, मुख्यमंत्री है तो कर लेगा, केंद्र में मंत्री है तो कर लेगा, प्रधानमंत्री है तो फिर तो आराम से कर ही लेगा। तो वो कोई कॉन्ट्रैक्ट दिलवा देना, कॉन्ट्रैक्ट को हटवा देना, किसी को दूसरे को दिलवा देना, उसमें अपना कमीशन ले लेना, किसी और के थ्रू बाईपास रूट से इलेक्शन को स्पॉन्सर करवा देना, कोई पॉलिसी बना देना और पॉलिसी के बदले में पैसा ले लेना, पैसा किसी चुनाव में यूज कर लेना, ये लाइजनिंग का काम है। लाइजनिंग के काम से भी करप्शन भी कुछ लोग बोल सकते हैं, बट ये रूटीन है, जिसका खुल जाता है उसको करप्शन कह दिया जाता है, जिसका खुलता नहीं है वो चलता रहता है, बट ये हो रहा है। इवन ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए, छोटे-छोटे कामों के लिए भी आ, कहीं रेडी लगनी है, वहां लाइसेंस चाहिए, कहीं पर बिल्डिंग बननी है, वहां पर कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकती है, कंस्ट्रक्शन होनी चाहिए, कहीं पर यहाँ एनओसी है, एनओसी को लेनी है, नहीं मिल रही है, यहाँ पर ये लाइसेंस लेना है, बहुत सारे लेवल पर लाइजनिंग है। वो लाइजनिंग अलग-अलग स्तर पर है और वहां से इनकम है। मैं ये नहीं बोल सकता, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, क्योंकि मैंने बार-बार कहा मेरा काम राजनीति की सच्चाई बताना, पर्दे के पीछे की बातें बताना है, सच बताना है आपको, ताकि आपको पता चल पाए कि राजनेता ऐसा कैसे कर पा रहे हैं। उनके पास मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है और रेड हो जाने के बाद, अरेस्ट हो जाने के बाद, पैसा घर से मिल जाने के बाद, कंपनियां पे रेड हो गई, अलग-अलग लेवल पर बंदे को टॉर्चर हो गया, सब हो गया, उसके बाद भी वो सरवाइव कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है। आपके घर में दस टैप हैं और उनसे पानी आता है अलग-अलग जगह से, तो दस में से एक साथ सारे नहीं सूख जाएंगे भाई, किसी से कम आएगा, किसी से ज्यादा आएगा। मान लीजिए दस में से दो सोर्स ऑफ इनकम ऐसे हैं जिससे लगातार पैसा आ रहा है, बरसता जा रहा है, बरसता जा रहा है, तो बाकी आठ पे कम भी आ रहा है तो चल जाएगा।
तो बंद भी हो गए तो चल जाएगा, रेड पड़ गई तो चल जाएगा, किसी ने धोखा दे दिया तो चल जाएगा। लेकिन क्योंकि वो राजनेता हैं, वो समझते हैं, वो ब्रॉड माइंडेड है, तो वो जानते हैं इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, इन्वेस्टमेंट पर क्या रिस्क रहता है, मनी मैनेजमेंट पता है उनको, नहीं तो पता है नहीं है तो जिन्हें पता है उनको अपने साथ रख लेते हैं, अपने परिवार को साथ लेकर चलते हैं, अपनी टीम को साथ लेकर चलते हैं, और इस कारण उनके पास इनकम अच्छी खासी आ जाती है। बाकी इससे ज्यादा खुलकर नहीं बता सकता, आप भी समझते मेरी भी मजबूरियां हैं। कई मेरे स्टूडेंट हैं जिन्होंने मुझे बहुत सारी बातें बताई हैं, मैंने वो बातें आपको इसमें बताने की कोशिश की।